सो आज हमारा लेक्चर फिफ्थ है Unit-1 की उसी सब टॉपिक में Introduction to Component of Computer System। हमने पहले वाले जो प्रीवियस लेक्चर में है उसमें हमने ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है उसके बारे में जाना था। सो, आज का हमारा जो टारगेट है वो है functions of operating system. Operating system के क्या-क्या फंक्शंस हैं, वो क्या-क्या करता है, इन सब के बारे में हम आज की लेक्चर में जानने की कोशिश करेंगे। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। जो फंक्शंस हैं वो आते हैं कई बार, जैसे कि आपका न्यू AKTU पैटर्न है उसमें वो 7 मार्क्स में आएंगे, पहले वो 10 मार्क्स में आते थे। यानी कि मैं कहना चाहती हूँ कि ये जो टॉपिक है फंक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ये कई बार आता है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। What are the functions of operating system? Operating system के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं? So functions of operating system, operating system होता क्या है? एक रिसोर्स मैनेजर, जितने भी रिसोर्सेज होते हैं उन सबको मैनेज करने का ये काम करता है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम का दूसरा नाम क्या है? Resource manager. And operating system has variety of functions to perform. Operating system के पास बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जो वो परफॉर्म करता है। Some of the prominent function of an operating system can be broadly outlined as. कुछ प्रोमिनेंट फंक्शन ऑपरेटिंग सिस्टम के हम आगे आने वाली स्लाइड्स में पढ़ेंगे। प्रोमिनेंट मतलब बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट या सबसे ज़्यादा जो जिसको आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंक्शंस या जो सबसे ज़्यादा वो काम करता है वो फंक्शन हम आगे आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। सबसे पहला है प्रोसेसर मैनेजमेंट। प्रोसेसर मैनेजमेंट जैसे ही हेडिंग से ही समझ आ रहा है, यानी कि आपके सीपीयू को मैनेज करता है। सीपीयू के सारे वर्क को मैनेज करना, यानी कि सारे वर्क का मतलब यहाँ क्या है कि किस, कितने टाइम के लिए किस प्रोसेस को ये एलोकेट होगा, किस प्रोसेस को एलोकेट नहीं होगा, इस सब चीज़ को मैनेज करने का काम किसका होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का। This deals with the management of central processing unit, यानी कि ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि आपके सीपीयू का मैनेजमेंट करता है। The operating system take care of the allotment of CPU time to different processes, यानी कि सपोज आपकी मेमोरी में बहुत सारे प्रोसेस हैं और आपको पता है कि सीपीयू तो आपका एक ही है और किसी भी काम को होने के लिए किसकी नीड है? सीपीयू की नीड है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम करता क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम ये डिसाइड करता है किस प्रोसेस को सीपीयू मिलेगा पहले और किस प्रोसेस को कितने समय के लिए सीपीयू मिलेगा। और जैसे suppose, let suppose P one, P two, P three है, लेट उसने करा कि पी वन सबसे पहले आया तो पहले पी वन को मिल जाएगा, फिर पी टू को मिल जाएगा, फिर पी थ्री को मिल जाएगा।
फिर suppose P one, let suppose एक टाइम के लिए पी वन को एलोकेटेड है, किसी और को एलोकेटेड नहीं है, ठीक है। तो कोई और प्रोसेस आया पी फाइव लेट, उसकी प्रायोरिटी बहुत ज़्यादा हाई है, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पी वन से सी पी यू को रिमूव करके किसको एलोकेट कर देना, पी फाइव को। तो इन सब चीज़ों का ध्यान कौन रखता है, सी पी यू रखता है। When a process finish its CPU processing after the execution for the allotment time period, this is called scheduling. यानी कि जब एक प्रोसेस अपना सीपीयू की प्रोसेसिंग कंप्लीट कर लेता है after the executing allotment time, इसका मतलब है जितने समय के लिए, जैसे सीपीयू एक प्रोसेस को एलोकेट हुआ है दो मिली सेकेंड के लिए या कितने भी मिली सेकेंड, माइक्रो सेकेंड, जितने भी समय के लिए एलोकेट हुआ है, जितने समय के लिए एलोकेट हुआ है, यानी कि उतने उतना उस प्रोसेस का वर्क हो जाएगा। जब उसका वर्क हो जाएगा तो वो क्या करेगा, सीपीयू को लीव कर देगा या सीपीयू उसके पास से चला जाएगा। इसी प्रोसेस को हमने क्या कह दिया है, शेड्यूलिंग। बहुत तरह की शेड्यूलिंग अवेलेबल है, यानी कि बहुत तरह की शेड्यूलिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा यूज़ की जाती है। उसमें से जैसे कि क्या क्या है, मैं आपको थोड़ा सा नाम बता देती हूँ। एक है first come first serve scheduling, दूसरी है शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट शेड्यूलिंग, तीसरी है राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग और चौथी है प्रायोरिटी शेड्यूलिंग। हम इसको आगे आने वाली स्लाइड में जानेंगे। अब देखो, पहले फिर भी रफली बता देती हूँ। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, जो पहले आएगा वो पहले पाएगा। शॉर्टेस्ट जॉब, जिसका काम छोटा है पहले उसे प्रायोरिटी दी जाएगी। राउंड रॉबिन का मतलब है कि हर एक प्रोसेस को सीपीयू एलोकेट करा जाएगा कुछ थोड़े समय के लिए। जैसे सपोज एक पेन है, पेन सिर्फ आपके पास एक है और तीन पर्सन है, तो आपने क्या करा, दो मिनट तुझे, दो मिनट तुझे, दो मिनट तुझे, फिर दो मिनट तुझे, दो मिनट तुझे, तो इस तरह से। और प्रायोरिटी यानी कि जिसकी प्रायोरिटी पहले हाई होगी पहले उसे अलॉट किया जाएगा। आइए हम कितनी तरह की शेड्यूलिंग एल्गोरिथम उसके बारे में रफली थोड़ा सा आइडिया लेते हैं। पहला है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। जैसे नाम से पता चलता है जो पहले आएगा वो पहले पाएगा। Process which come first in the ready queue is schedule first. जो प्रोसेस रेडी क्यू में पहले आएगी उसे पहले ही सीपीयू एलोकेट होगा। अब देखो इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं। आप एक चीज़ समझिए, जैसे एक बार्बर है, ठीक है, वो किसी की कटिंग कर रहा है, तो बाकी लोग जो आते हैं वो बेंच पे बैठ जाते हैं, वो क्या करते हैं, वेट करते हैं, है ना, अपनी चांस का आने का। ऐसे ही रेडी क्यू एक तरह से ऐसे जगह है जहाँ जहाँ पर बाकी प्रोसेस वेट कर रहे होते हैं कि उनकी चांस है जब किसी और प्रोसेस को सीपीयू एलोकेट होता है। इसको बोलते हैं एक तरह से क्यू। इतना समझे? अब देखो इसको समझो, suppose P one P two पी थ्री, तीन प्रोसेस है। ये हुई, ये सब, ये ज़ीरो टाइम पे आई है, यानी कि जब स्टार्ट हुआ, ये आई है दो पे, ये आई है तीन पे। सीपीयू बर्स्ट का मतलब है कि कितने समय के लिए किसी प्रोसेस को सीपीयू की नीड है, ठीक है। इसको चाहिए पाँच मिली सेकेंड के लिए, इसको छः मिली सेकेंड के लिए, इसको तीन मिली सेकेंड के लिए, ठीक है। हमने माना इसको ऐसे ऐसे चाहिए। तो अब आप एक चीज़ बताओ, सबसे पहले कौन आया? सबसे पहले पी वन आया, तो सीपीयू सबसे पहले पी वन को दे दिया जाएगा। जब पी वन का काम कंप्लीट हो जाएगा तो सीपीयू इससे ले लिया जाएगा, फिर किसको दे दिया जाएगा? पी टू को, फिर उसके बाद पी थ्री को। यानी कि सबसे पहले सीपीयू पी वन को मिलेगा, देन पी टू को मिलेगा, देन पी थ्री को मिलेगा। इतना समझ आया? अगर सपोज़ ऐसे समझो, ये होता थ्री और ये होता टू, तो पहले किसको मिलता? पहले मिलता पी वन को, फिर पी थ्री को, फिर पी टू को। ये चीज़ समझ आए? और अगर एक ऐसी सिचुएशन आती है, दो प्रोसेस सेम टाइम पे ही आए हैं, तो कई बार ऐसा होता है इनकी ये जो ऑर्डरिंग होती है इनके हिसाब से कई बार रख देते हैं, या कभी कभी ऑपरेटिंग सिस्टम की मर्जी होती है कि वो किसको पहले सीपीयू एलोकेट करता है। तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व का मतलब है जो प्रोसेस पहले आएगा उसे पहले एलोकेट किया जाएगा सीपीयू। दूसरा देखते हैं शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट, यानी कि जिस प्रोसेस का काम सबसे छोटा है, यानी कि जिसे थोड़े समय के लिए सीपीयू की नीड है उसे ही एलोकेट किया जाएगा। अब देखो ऐसे समझो, process which need the shortest CPU time is schedule first. जिस प्रोसेस को सबसे कम समय के लिए सीपीयू की नीड है उसे पहले शेड्यूल किया जाएगा। Suppose P one, P two, P three, इसको इसको वन मिली सेकेंड के लिए ज़रूरत है, इसको दो मिली सेकेंड के लिए, इसको तीन। इसको समझने से पहले समझो, एक पर्सन है, ठीक है, एक पर्सन है, उस पर्सन में से एक आप वो पर्सन हो जिसको किसी का काम करना है, तो एक पर्सन, तीन पर्सन है, ठीक है। इसका आपको पता है ए पर्सन है, बी पर्सन है और क्या है ये सी पर्सन। इस पर्सन को सिर्फ एक मिनट का काम है आपसे, ठीक है, कितने मिनट का काम है? एक मिनट का। इस पर्सन को आपसे दो मिनट का काम है, इसको आपसे एक आवर का काम। तो आप बताइए किसका काम करना पहले प्रेफर करेंगे? जिसका काम छोटा सा है तो पहले आप सी का काम करेंगे, फिर आप किसका काम करेंगे? बी का। किसका काम करेंगे पहले आप? सी का, फिर बी का, देन ए का। यानी कि जिसमें सबसे कम टाइम लगेगा आप पहले उसको सीपीयू एलोकेट करेंगे। अब देखिए पी वन है, पी टू है, चलो थोड़ा सा चेंजेस कर देते हैं।
ठीक है, अब देखिए जैसे सपोज इसमें से सबसे छोटा बर्स्ट टाइम किसका है, पी वन का, यानी कि पहले पी वन को सी पी यू एलोकेट हो जाएगा, फिर किसका है छोटा, पी थ्री को एलोकेट हो जाएगा, फिर देन पी टू का। इससे आई थिंक आपको समझ आ रहा होगा कि सबसे शॉर्टेस्ट किसका टाइम है उसको ही सबसे ज़्यादा पहले एलोकेट किया जाएगा, यानी फर्स्ट प्रायोरिटी पी वन को, सेकंड प्रायोरिटी पी थ्री को, फिर देन पी टू को। आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। देन अगला आता है राउंड रॉबिन। हर एक प्रोसेस को क्या करा जाता है, हर एक प्रोसेस को असाइन किया जाता है fix CPU execution time in a cyclic way. अब इसका मतलब समझिए, सपोज आप ऐसा समझिए सीपीयू हमारे पास कितना है, एक है, और हमारे पास प्रोसेस कितने हैं, एक P one, P two, P three, P four, P five. ठीक है, सब फिर ऐसा होता है, सपोज़ इसको दो मिली सेकेंड के लिए नीड है, इसे चार मिली सेकेंड के लिए नीड है, इसे आठ मिली सेकेंड के लिए नीड है, इसे छः मिली सेकेंड के लिए नीड है, इसे दो मिली सेकेंड के लिए नीड है। किस, ये क्या है, सीपीयू बर्स्ट टाइम। ये क्या है, सीपीयू बर्स्ट टाइम है। तो अब आप देखिए सबसे इसमें क्या है, मैंने क्या माना है, टाइम क्वांटम। टाइम क्वांटम क्या है, एक फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम है जो कि हर प्रोसेस को मिलेगा। सपोज मैंने माना जो टाइम क्वांटम है वो दो मिली सेकेंड है, इसका मतलब है दो मिली सेकेंड के लिए हर प्रोसेस को जितने भी अवेलेबल है सीपीयू एलोकेट होगा। यानी कि सबसे पहले पी वन को एलोकेट हुआ दो मिली सेकेंड के लिए, दो मिली सेकेंड बाद दो मिली सेकेंड बाद सीपीयू से ले लिया गया, किसको दिया गया, इसको दिया गया। दो, इसके बाद दो मिली सेकेंड होने के बाद इसके पास तो कुछ नहीं बचा, ज़ीरो मिली सेकेंड। दो मिनट इसको दिया गया, दो मिनट इसको देने के इसके पास कितना टाइम बचा है, दो मिली सेकेंड के लिए और चाहिए। फिर दो इसके से लेने के बाद इससे लिया गया, तो दो मिली सेकेंड हटाने के बाद इसके पास कितना बचा, छः मिली सेकेंड इसे और नीड है। फिर इससे तो हटाने के बाद इससे लिया गया, तो इसके पास कितना बचा, चार मिली सेकेंड। फिर इससे लिया गया तो इसके पास ये कितना बचा, ज़ीरो मिली सेकेंड। अब एक साइकिल कंप्लीट होने के बाद किस किस का वर्क कंप्लीट हो गया, पी वन का वर्क कंप्लीट हो चुका है तो इसे हटा दो, और पी फाइव का वर्क कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसा समझो इस तरह से क्या होता है कि कोई भी खाली नहीं बैठा, सबको मिला है। अब दूसरी पहली साइकिल में किस किस का काम कंप्लीट हो गया, एक तो पी वन का और फिर दूसरा किसका, हमारा पी फाइव का। अब दूसरी साइकिल चली तो सी पी यू जो है जब पी टू के पास गया तो इसका काम कंप्लीट हो गया, फिर इसके पास गया तो इसका चार मिली सेकेंड बचे, फिर इसके इसको मिला दो मिली सेकेंड के तो इसको दो मिली सेकेंड। दूसरी साइकिल के बाद किसका काम कंप्लीट हो गया, पी टू का।
फिर हम दोबारा से तीसरी साइकिल स्टार्ट की तो इसको मिला दो मिली सेकेंड के, तो इसका कितना टाइम रह गया, दो मिली सेकेंड। इसको मिला तो इसका काम कंप्लीट हो गया, यानी कि तीसरी साइकिल के बाद पी फोर का काम कंप्लीट हो गया। तो हमने चौथी साइकिल चलाई तो पी थ्री का, यानी कि हर एक प्रोसेस को कुछ फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम के लिए सीपीयू मिला, उसके बाद फिर छीन के दूसरे को दे दिया गया, फिर तीसरे को मिला, तीसरे छीन के चौथे को, इस तरह से चलता रहा। सो दैट हर एक प्रोसेस को फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम के लिए क्या मिलता रहा, सीपीयू एलोकेट होता रहा। इस तरह से हर एक प्रोसेस का ऐसे पर एक पेन है, एक पेन ही है, किसी और के पास और कोई पेन नहीं है, तो थोड़े से मैंने तुझे दे दिया, फिर तुझे दे दिया, तुझे, तो सबका थोड़ा थोड़ा सा काम होता रहा। ऐसे ही तीस चौथी है प्रियोरिटी बेस्ड शेड्यूलिंग। प्रियोरिटी से ही समझ आया, जिसकी प्रियोरिटी हाई है, प्रियोरिटी के बेसिस पे। In this scheduling a process are schedule according to their priorities, यानी कि higher priority schedule first. If मतलब जिस प्रियोरिटी की प्रियोरिटी जिस सॉरी जिस प्रोसेस की प्रियोरिटी हाई है उस प्रोसेस को पहले प्रेफरेंस मिलेगी ओवर अदर। अगर जो प्रियोरिटी है दो प्रोसेस की मैच हो रही है तो उनके अराइवल टाइम के अकॉर्डिंग उन्हें जज किया जाएगा या सीपीयू उनको मिलेगा। सपोज दो तीन प्रोसेस आए, P one, P two, P three, तीनों का एक ऐसा समझो तीनों का अराइवल टाइम क्या है, डिफर है, ठीक है। पर प्रियोरिटी किसकी हाई है, सपोज इसकी हाईएस्ट प्रियोरिटी लेट में मान के चल रही हूँ ज़ीरो है हाईएस्ट प्रियोरिटी, ठीक है, और जो लास्ट है यानी कि जैसे सपोज टेन जो है लोवेस्ट है, या हम कितनी मानेंगे टू, टू जो है लोवेस्ट है, तो इसकी है टू, इसकी है वन, इसकी है ज़ीरो। तो बताओ पहले किसको प्रेफरेंस मिलेगी, किसको सीपीयू एलोकेट होगा। फर्स्ट में पहले इसको एलोकेट होगा, फिर इसको एलोकेट होगा और फिर इसको एलोकेट होगा। समझ आया, क्योंकि हमने ज़ीरो को हाईएस्ट माना, अगर मैंने टू को हाईएस्ट माना तो पहले किसको मिलती, पी वन को। अब सपोज दो प्रोसेस हैं पी वन और पी टू, दूसरा पॉइंट समझते हैं, दो प्रोसेस है हमारे पास P one and P two, दोनों की प्रियोरिटी क्या है, सेम है। सपोज इसकी, सपोज हमने ज़ीरो, इसकी भी ज़ीरो है, इसकी भी ज़ीरो है, तो फिर हम तो प्रियोरिटी तो सेम है, तो फिर हम क्या लाते हैं कि अराइवल टाइम, जब अराइवल टाइम डिफर है, सपोज ये इस टाइम पे आया है, ये आई है इस पे, तो अराइवल कौन पहले हुआ है, पी टू का। जब पी टू पहले आया, एटी का मतलब है सिस्टम में कौन पहले आया है, ठीक है, तो पी टू पहले आया है तो प्रेफरेंस किसको मिलेगी पहले, पी टू को, देन प्रेफरेंस किसको मिलेगी, पी वन को, ठीक है।
अब हमने पहले समझा, जो हमारा पहला फंक्शन था वो फंक्शन था कि जो हमारी पहला फंक्शन क्या था हमारा कि जो हमारी सीपीयू है उसको मैनेज करता है कौन, ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, पहला मैनेजमेंट क्या है, सीपीयू को मैनेज करना। दूसरा क्या है, डिवाइस यानी कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को मैनेज करना। इनपुट डिवाइसेस कौन सी होते हैं जिसके थ्रू आप इनपुट देते हो, keyboard, mouse, output devices, printer, monitor, इन सब चीज़ों को मैनेज करना। ठीक है, अब देखो जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो कम्युनिकेट करता है हार्डवेयर से। जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो किससे कम्युनिकेट करता है, हार्डवेयर से एंड द अटैच डिवाइसेस से। जो आपके हार्डवेयर होते हैं और उनसे जो भी अटैच डिवाइसेस होते हैं उनसे कौन कम्युनिकेट करता है आपका operating system. And maintain a balance between them and CPU, यानी कि सीपीयू और हार्डवेयर के बीच में जो है बैलेंस कौन मेंटेन रखता है, वो रखता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, एज सपोज जो हार्डवेयर की स्पीड होती है वो बहुत स्लो होती है, क्योंकि देखो कीबोर्ड है, कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। अब कीबोर्ड से जो इनपुट होगा, आप तो कोई नाम लिख रहे हो कुछ भी, तो आप कीबोर्ड को प्रेस करोगे कुछ टाइम लगेगा, लेकिन सीपीयू उस काम को या जो इनपुट आ रहा है उसको रीड बहुत जल्दी कर लेगा। तो इनमें स्पीड का जो डिफरेंस होता है उस चीज़ को बैलेंस कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, पहला तो ये क्या करता है, पहला पॉइंट तो ये क्या करता है, बैलेंस करता है। क्या बैलेंस मेंटेन करता है, जो हार्डवेयर है या उनसे अटैच जो भी डिवाइसेस हैं उनके बीच में बैलेंस रखता है हार्डवेयर और सीपीयू के बीच में। ठीक है, दूसरा क्या है, ये कम्युनिकेट करता है किन से, हार्डवेयर उनकी अटैच डिवाइसेस से। पहले पॉइंट से दो मेन पॉइंट समझ आए, देन अगला समझते हैं। This is all the most important. ये सब ये इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज जो सीपीयू की प्रोसेसिंग स्पीड है वो बहुत ज़्यादा है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन करा कि जो सीपीयू के प्रोसेस करने की स्पीड है वो बहुत ही हाई है, बहुत ही ज़्यादा हाई है अगर कंपेयर किया जाए किससे, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से। अगर आप इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से कंपेयर करें तो सीपीयू के प्रोसेस करने की स्पीड बहुत ज़्यादा होता है। In order to optimize the CPU time, मतलब सीपीयू के टाइम को ऑप्टिमाइज़ करें यानी कि यूज़फुल करें, ऑपरेटिंग सिस्टम जो है दो मेथड्स को एम्प्लॉय करता है, यानी कि दो मेथड्स का यूज़ करता है। वो दो मेथड्स क्या हैं हम आगे आगे पढ़ते हैं, आगे आने वाले उसमें स्लाइड्स में पढ़ते हैं। पहला है बफरिंग और दूसरा है स्पूलिंग। बफरिंग क्या है, पहले बफरिंग होती क्या है उससे पहले समझिए बफर क्या है। बफर एक एरिया होता है मेन मेमोरी में जो किसी भी डेटा को स्टोर या होल्ड करने के लिए यूज़ होता है, बट टेम्परेरी बेसिस पे। बफर एक तरह से देखो ये आपकी मेन मेमोरी है, ठीक है, ये आपकी क्या है, मेन मेमोरी। इसमें से कुछ पोर्शन को आपने क्या मान लिया, बफर। यानी कि बफर का मतलब जैसे आलू को आप बफर करके रख देते हो, सफल मटर्स आती हैं बफर में ही तो होती है। तो यानी कि आपने एक तरह से मेमोरी बना ली जिसको आपने मेन मेमोरी का एक पार्ट है जिसको आपने बफर मान लिया। इसमें जो भी, इसमें क्या होता है, डेटा स्टोर होता है या होल्ड होता है पर टेम्प्रेरी बेसिस पे। In other words, buffer temporarily store the data transmitted from one place to another either between two devices और एप्लीकेशन। यानी कि ये डेटा को टेम्परेरीली स्टोर करता है जो कि ट्रांसफ़र होता है, ट्रांसमिट होता है डेटा एक प्लेस से दूसरे प्लेस में या एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में या किसी एप्लीकेशन के बीच। तो the act of storing data temporary in buffer is called buffering. यानी कि जो आप डेटा को टेम्परेरी स्टोर करते हो उसे हम बफरिंग कहते हैं। यानी कि सपोज़ ऐसा समझो कि सपोज़ आपने की आपने कीबोर्ड से कुछ एंटर करा, ठीक है, उसे सीपीयू ने प्रोसेस बहुत जल्दी कर दिया और मॉनिटर तक पहुँचने या मॉनिटर तक उसे स्क्रीन पे शो करने में बहुत टाइम लगा, तो सीपीयू क्या उस चीज़ को होल्ड करके रखेगा? सीपीयू वहीं बैठा रहेगा। ऐसा समझो, आप टेक्निकली समझने से पहले समझो, तुम्हें कोई काम समझाना तुमने कर दिया, अब तुम वेट करते रहोगे कि वो आए मैं उसको कॉपी दूँ, वो आए मैं उसको, बेटर है आप क्या करते हो, आपने उसे एक ऐसी जगह पे रख के छोड़ दिया जिससे वो जो पर्सन आने वाला है उसे पता है कि भाई हाँ यहाँ से मुझे अपनी कॉपी उठानी है, यहाँ से लेनी है, तो यानी कि वो एक बफर प्लेस है। ऐसे ही सीपीयू किसी काम को बहुत जल्दी बहुत स्पीड से कर देता है। अब सीपीयू ही परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ या डिग्रेड करता है सिस्टम की, तो सीपीयू क्या उसी काम लेके बैठा रहेगा कि भैया जब हमारी इनपुट आउटपुट डिवाइस आएगी इस डेटा को उठाएगी तो मैं नेक्स्ट काम के लिए चलूँ, ऐसा नहीं पॉसिबल है और ये प्रैक्टिकली गलत भी है। तो आपने एक बफर स्पेस बना दिया है जहाँ पर सीपीयू प्रोसेस करके डेटा को क्या कर देता है, स्टोर कर देता है। और जब इनपुट आउटपुट डिवाइस कोई भी जो भी उसे चाहिए इनपुट लेना है, नॉर्मल सी बात है आउटपुट डिवाइस चाहिए होगी उस टाइम पे, तो जब भी मॉनिटर या प्रिंट कराने के लिए वो क्या कर देगी, यहाँ पे स्टो यहाँ से डेटा उठाएगी और क्या करेगी, उस काम को स्क्रीन पे शो कर देगी। देखो सबसे सिंपल से एग्जांपल बताती हूँ। सपोज प्रिंटर है, प्रिंटर क्या है आपका, आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। अब सपोज़ आपने क्या करा कि आपने एक को प्रिंट करने के लिए भेज दिया, तो वो प्रिंट मतलब आपने दो पीडीएफ है, पीडीएफ वन और पीडीएफ टू। पहले आपने कमांड दी कि इसको प्रिंट करो, अब प्रिंटर इसको प्रिंट कर रहा है। प्रिंट करते करते आपके पास ऑप्शन होता है ना कि आप मिनिमाइज़ करके दूसरे पीडीएफ को प्रिंट करने के लिए डाल सकते हो। सीपीयू ने क्या करा, इस पीडीएफ को वो अपने पास रखता है, इस कमांड पे यहीं बैठा रहता है कि भैया प्रिंटर पहले पहले पीडीएफ को प्रिंट करके निपटाए तो मैं दूसरे पे जाऊँ, नहीं, वो क्या करेगा, इस डेटा को टेम्परेरी स्टोर कर देगा और प्रिंटर जब फ्री होगा वो नेक्स्ट कमांड उठा के इस बफर में से क्या करेगा, प्रिंट करने लग जाएगा। ठीक है, जैसे ये लिखा इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस, यानी कि कंज्यूम, ऐ सपोज कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है, वो पहली चीज़ कंज्यूम कर रहा है तो प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करता रहेगा जो उसे प्रोड्यूस करना है, और वो यहाँ पर सेव करता रहेगा। जब बफर पहले वाले आइटम को जो भी यूज़ कर रहा है या पहले वाली चीज़ को कर लेगा तो यहाँ से फिर से वो ले लेगा। सपोज़ आप पहली रोटी खा रहे हो तो रोटी खाने के बाद क्या आपकी मम्मी वेट करें कि आप पहली रोटी खाओ फिर हम दूसरी बनाएं, नहीं, वो बना के प्लेट में रख के चल जाती है। जब आप पहली रोटी कंप्लीट कर लेते हो तो दूसरी आप ऑटोमेटिकली उठा लेते हो। बफरिंग का मतलब कुछ इस तरह से टेक्निकल टर्म में भी आई थिंक और नॉन टेक्निकल टर्म में भी आपको क्लियर हो गया होगा। सो नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, स्पूलिंग। पहला पॉइंट तो आपको समझ आ गया, अब दूसरा क्या है, spooling. This is a device management technique, यानी कि डिवाइस को मैनेज कर, use for processing different task on a same input और आउटपुट डिवाइस, यानी कि एक डिवाइस मैनेजमेंट टेक्निक है जो यूज़ होती है प्रोसेस करने के लिए डिफरेंट टास्क को। जब आप डिफरेंट डिफरेंट टास्क कर रहे होते हैं उनको प्रोसेस करने के लिए, उनको मैनेज करने के लिए यूज़ होते हैं। कब? जब आप सेम इनपुट आउटपुट डिवाइस का यूज़ कर रहे होते हैं। आपके टास्क तो बहुत सारे हैं, पर टास्क तो डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन जैसे टास्क वन हो गया, टास्क टू हो गया, टास्क थ्री हो गया, आप टास्क तो बहुत सारे कर रहे हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं कि आप सेम इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का यूज़ हो रहा है, उस टाइम पे स्पूलिंग का यूज़ किया जाता है। When there are various user, जब बहुत सारे यूज़र होते हैं on a network sharing the same resource, मतलब एक नेटवर्क के अंदर, सपोज ये नेटवर्क है, नेटवर्क के अंदर बहुत सारे यूज़र्स हैं जो शेयर कर रहे हैं सेम रिसोर्स को, then it can be the possibility, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है that more than one user might give it a command at the same point of time, यानी कि सेम टाइम पे एक से ज़्यादा लोगों ने पर्टिकुलर उसी चीज़ के लिए या प्रिंटर के लिए, सपोज प्रिंटर के लिए दो प्रिंटर क्या होता है, प्रिंटर एक तरह से ज़रूरी थोड़ी होता है कि प्रिंटर एक ही, जैसे स्पूलिंग क्या, जब आपने बफरिंग पढ़ी थी तो एक ही पर्सन था, मैंने तो बताया था प्रिंटर एक है, यूज़र एक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या था कि एक से ज़्यादा पर्सन हैं जो कि यूज़ कर रहे हैं। तो सपोज़ आई सपोज़ मैंने भी प्रिंटर की कमांड दे दी, एक प्रिंटर जो है मेरे लैपटॉप से भी कनेक्ट हो सकता है और किसी और से भी कनेक्ट हो सकता है, तो मैंने भी कमांड दे दी और उस पर्सन ने भी कमांड दे दी, तो यानी कि एक पॉइंट पे, सेम पॉइंट पे एक से ज़्यादा पर्सन कमांड दे सकता है। So the operating system temporarily store the data हो of every user on the hard disk. तो यानी कि वो क्या करता है कि डिस्क पे, हार्ड डिस्क पे हर एक यूज़र का जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी डेटा होता है, उसे कैसे स्टोर कर लेता है, टेम्प्रेरी।
On the hard disk of the computer to which resources attach, जिस भी डिस्क मतलब जिससे भी रिसोर्सेज अटैच है उससे टेम्परेरी डेटा को स्टोर कर लेता है। And individual user need not to wait for the execution process to be completed, यानी कि यूज़र को वेट नहीं करना पड़ता कि भाई वो वेट करता रहे कि उसका काम कंप्लीट हुआ है कंप्लीट हुआ है, नहीं, वो वहाँ से पिक कर लेता है भाई, मतलब वो वहाँ से डेटा को पिक कर लेता है। अब वो डिसाइड करता है पहले किसका काम करना है, कभी किसका काम करना है, तो यूज़र को ऐसे वेट नहीं। Instead of operating system send the data from hard disk to the resource one by one. बल्कि अब सपोज़ ऐसे आपको एक एग्जांपल देती हूँ, सपोज़ ये एक पर्सन है पी वन, एक पर्सन है पी टू, ये पर्सन है प्रोसेस नहीं, प्रिंटर है, प्रिंटर इससे भी कनेक्टेड है, इससे भी कनेक्टेड है, दोनों ने एक टाइम पे कमांड दे दी, तो वो क्या करेगा, दोनों यूज़र का जो भी डेटा होगा वो कहाँ पे स्टोर कर लेगा, हार्ड डिस्क पे स्टोर कर लेगा। फिर प्रोसेसर यानी कि जो यूज़र है, यानी कि जो हम हैं, हम जो दो पर्सन, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रह जाती, हमने कमांड दे दी, अब वो ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़िम्मेदारी हो जाती है कि वो प्रिंट करके दोनों की, मतलब पहले ऐसा हो सकता है वो पी वन के डेटा को प्रिंट कर दे या पी टू के डेटा को प्रिंट कर दे, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, वो दोनों के डेटा को प्रिंट करके पहुंचा देता है। पहले प्रिंट होने लगता, हो सकता है पहले पी वन का डेटा प्रिंट हो जाए, हो सकता है पहले पी टू का डेटा प्रिंट हो जाए, तो जिसका भी डेटा वो प्रिंट करेगा, लेकिन उसके बाद वो डेटा उठा लेता है। यानी कि सपोज़ मैंने जो फाइल है जे डॉट पी डी एफ और इसकी जो पी टू पर्सन की के डॉट पी डी एफ, वो दोनों के डेटा को टेम्प्रेरी स्टोर कर लेगा हार्ड डिस्क में, और जिससे मतलब उसके हार्ड डिस्क में जिससे वो रिसोर्स अटैच है, यानी कि पी वन और पी टू के में, और फिर वो ऑटोमेटिकली ऑपरेटिंग सिस्टम की जिम्मेदारी होती है कि वो क्या करता है, पी वन के भी डेटा को प्रिंट करा देता है, पी टू के, फिर वो यूज़र की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रह जाती। जैसे मैंने आपको एग्जांपल प्रिंटर का देके ही समझाया है, ठीक है। तो पहला हमने जो अभी तक पढ़ा है वो क्या था, प्रोसेसर मैनेजमेंट। प्रोसेसर मैनेजमेंट पढ़ा है हमने, और हमने दूसरा क्या पढ़ा है, तो इसका मतलब क्या, पहला तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, प्रोसेस को मैनेज करता है, जो हमारा सी प्रोसेसर, प्रोसेस नहीं प्रोसेसर, यानी कि सीपीयू को मैनेज करता है, आपका सीपीयू की कौन सी, कौन सा प्रोसेस को सीपीयू कितनी देर के लिए मिलेगा, कब उससे लेना है, इन सब चीज़ों को मैनेज करता है, और डिवाइसेस को मैनेज करता है। कितने तरीके से करता है, दो तरीके से, एक तो क्या होता है स्पूलिंग और दूसरा क्या होता है बफरिंग, ठीक है। आइए हम तीसरी चीज़ जानते हैं, वो है तीसरा जो ऑपरेटिंग सिस्टम का है उसे बोलते हैं मेमोरी। ऑफकोर्स जैसे वो डिवाइस को मैनेज करता है, प्रोसेसर को मैनेज, प्रोसेसर मतलब सीपीयू को मैनेज करता है, ऐसे ही वो मेमोरी को भी क्या करता है, मैनेज करता है। तो हम पढ़ते हैं memory management. In a, in a, in a computer system both CPU and input output device, जो सीपीयू होते हैं और इनपुट आउटपुट डिवाइस हैं वो किससे इंटरेक्ट करते हैं, मेमोरी से। अब आप इस लाइन को समझो, देखो जैसे हमारा ये क्या है, सीपीयू, ये हमारी क्या है, मेमोरी है, और ये क्या है आपकी इनपुट आउटपुट डिवाइस। ठीक है, अब एक चीज़ बताओ, input output device suppose keyboard से मैंने दो नंबर एंटर कराए, वो भी तो मैं यहीं स्टोर करूँगी, उन दो नंबर को ऐड करना है वो भी तो मेमोरी में स्टोर होगा। और जब वो यहाँ से ही तो डेटा उठाएगा, यानी कि ए एल यू जो सी पी यू का पार्ट होता है, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, वो टू प्लस फाइव करेगा, फाइव प्लस सिक्स और सेवन, सेवन करने के बाद वो स्टोर कहाँ करेगा, मेमोरी में। और जो इनपुट डिवाइस क्या थी हमारी यहाँ पे, कीबोर्ड, और आउटपुट डिवाइस क्या होगी, किससे शो करेगा, मॉनिटर से। तो जो मॉनिटर है वो डेटा यहाँ ही से तो उठाएगा, यानी कि जो आपका सीपीयू होता है या इनपुट आउटपुट डिवाइस होती है वो इंटरेक्ट किससे, वो इंटरेक्ट किससे करती है, मेमोरी से इंटरेक्ट करती है। ठीक है, when a program need to be executed, जब आपको कोई भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना होता है, देखो आप पबजी खेलना चाहते हो तो हमने देखा होगा ऐसे गोल गोल लोडिंग सी होती है, यानी कि वो उनका जो भी फाइल होती है वो सेकेंडरी मेमोरी से उठ के प्राइमरी मेमोरी में आ रही होती है, क्योंकि प्राइमरी मेमोरी तो इतनी बड़ी नहीं होती कि सारा डेटा उसमें ही प्रेजेंट रहे। तो यानी कि कोई भी प्रोग्राम को जब एग्जीक्यूट होना होता है तो उसको लोड होना होता है मेन मेमोरी में, और कब तक रहना होता है, जब तक उसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट ना हो जाए। Thereafter the memory space is freed and available for other. मतलब ऐसा समझिए, सपोज़ एक सी, सी आप चाहते हो किसी प्रोसेस को एग्जीक्यूट कराना, देखो ये है आपकी सेकेंडरी मेमोरी, ये आपकी है मेन मेमोरी। आप चाहते हैं कि आप किसी प्रोसेस को, सपोज़ ये पी वन प्रोसेस है जिसको आप चाहते हैं वो एग्जीक्यूट हो या सी पी यू से एग्जीक्यूट करना चाहता है, तो पी वन को उठ के पहले मेन मेमोरी में सारा का सारा यहाँ आना पड़ेगा, सी पी यू उसे पिक करेगा और एग्जीक्यूट करेगा, और जब तक वो रहेगा जब तक वो एग्जीक्यूट नहीं हो जाता। अब वो प्रोसेस एग्जीक्यूट हो जाएगा तो होने का स्पेस क्या कर देगा, फ्री कर देगा। ठीक है, तो यानी कि मेन मेमोरी में ही सारे एग्जीक्यूशन होते हैं, वो प्रोसेस जिसको एग्जीक्यूट होता है उसे प्राइम मेन सेकेंडरी मेमोरी है कहीं से भी मेन मेमोरी में आना पड़ता है, और मेन मेमोरी से आने के बाद वो तब तक वहाँ रहता है जब तक उसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट नहीं हो जाता है, और एग्जीक्यूशन कंप्लीट होते ही वो स्पेस को छोड़ देता है ताकि कोई और प्रोसेस यहाँ आ सके। ठीक है, the common memory management technique use by the operating system are partitioning and virtual memory. दो तरह की मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक्स हैं जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करता है, वो है पार्टीशनिंग और वर्चुअल मेमोरी। आइए जानते हैं हर एक टॉपिक को ध्यान से।
सो, पहला है पार्टीशनिंग। जैसे ही समझ आ रहा है, पार्टीशन मतलब डिवाइडेशन करना, ठीक है। जो आपकी टोटल मेमोरी होती है उसे बहुत सारे पार्टीशंस में डिवाइड करा जाता है, वो सेम साइज़ के भी हो सकते हैं और डिफरेंट, यानी कि सपोज़ ये आपकी मेमोरी है, ठीक है, ये आपकी क्या है, मेमोरी है। तो इस मेमोरी को आपने पार्टीशन में, ये एक पार्टीशन वन है, ये है partition two and so on, तो आपने पार्टीशंस में डिवाइड किया है। ये जो पार्टीशन होता है, ये पार्टीशन का साइज सेम भी हो सकता है और डिफरेंट। एज सपोज आपकी ये जो साइज़ है पहले वाले पार्टीशन का वो वन के बी है किलोबाइट, ये टू के बी है, ये वन के बी है, ये फोर के बी है। तो यानी कि आपके four five six seven eight total size क्या था आपका मेमोरी का, एट के बी। तो आपने उसे किस किस पार्टीशन में, दो वन के बी के हैं, एक टू के बी का, फोर के, और ऐसा भी हो सकता था टू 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 जब फोर सिक्स और एट, यानी कि दो के बी के चार पार्टीशन कर दिए जाए। ऐसा भी तो हो सकता था कि यानी कि जो पार्टीशंस होते हैं वो ये क्या है, partition one two and so on. ऐसा भी हो सकता था कि ये पार्टीशन सेम हो और ये डिफरेंट भी हो सकते हैं। This help to accommodate the number of program in memory, मतलब ये जो पार्टीशंस होते हैं ये हमें हेल्प करते हैं, आ, आप कितने भी प्रोसेस मेमोरी में डाल सकते हैं। मतलब आप पार्टीशन किस हिसाब से करते हैं, आपको पता होता है कि भाई मैक्सिमम इतने आ, मतलब समझो इतने साइज़ का आएगा प्रोग्राम, आपको रफली आइडिया होता है, उस हिसाब से आप पार्टीशंस कर देते हो। The partition can be fix, यानी कि पार्टीशन जो होते हैं, जो पार्टीशंस किए हैं फिक्स, यानी कि remain same for all program in the memory, और यानी कि फिक्स होते हैं मतलब ये सेम होते हैं, यानी कि इक्वल पार्ट और वेरिएबल, यानी कि memory is allocated where a program is loaded on to the memory, यानी कि जो पार्टीशन होते हैं वो फिक्स साइज़ के भी हो सकते हैं, यानी कि remain same for all program in the, जितने भी प्रोग्राम हैं उनके सबके लिए, यानी कि चाहे वो जैसे सपोज आपने पार्टीशन कर दिया वन के बी का, तो हो सकता है ये पार्टीशन ऐसे हो कि चाहे प्रोग्राम भाई पाँच सौ एम बी का आए, ठीक है, या दस एम बी का आए, सब के लिए सेम पार्टीशन। या फिर ऐसा हो सकता है पार्टीशन ऐसे हो कि एक दस के बी का आया, आपने दस के बी का बना दिया, आप कोई और आया दो के बी का, उसके लिए दो के बी का बना दिया। मतलब आप पहले से पार्टीशन ना करके उनकी डिवाइडेशन अकॉर्डिंग कैसे करते हो, जब प्रोसेस आता है, जैसे सपोज एक मेमोरी है पूरी, ठीक है, आपने पहले से पार्टीशन नहीं किया, एक प्रोसेस है पी वन, वो टेन के बी का आ गया, टू के बी का आ गया, फोर के बी का आ गया, मतलब जैसे जैसे वो आते रहते हैं ऑटोमेटिकली उनकी उस हिसाब से पार्टीशनिंग होती रहती है। द लेटर अप्रोच, जो लास्ट वाली अप्रोच है यानी कि वेरिएबल वाली है, वो लेस वेस्टेज करती है मेमोरी की, but due to the course of time it may become fragmented. अब ऐसा समझो इसका मतलब क्या है, सपोज़ पहले इसका मतलब समझाती हूँ। देखो आपने क्या करा, आपने let suppose ten K B, ten K B, ten K B, ten K B, ठीक है, कि क्या करें, पार्टीशंस करें, ठीक है, partition two, partition three, partition four, आपने पार्टीशंस करें। तो अब सपोज प्रोसेस आया पी वन, पहले मैं समझा रही हूँ फिक्स वाले का, प्रोसेस आया पी टू, फिर प्रोसेस आया पी थ्री और प्रोसेस आया पी फोर। ये है टेन के बी का, ठीक है। तो इसने तो पूरी स्पेस ऑक्यूपाई कर ली और दूसरा प्रोसेस है सिर्फ टेन एम बी का, भाई स्पेस तो पहले से डिवाइडेड है, तो आप क्या डालोगे टेन एम बी, बताओ कितनी सारा स्पेस वेस्ट हो गया। और सपोज कोई प्रोसेस आया सिर्फ वन एम बी का, तो यहाँ पे डाल दिया वन एम बी, तो भी कितना सारा स्पेस वेस्ट हो गया। तो आप फिक्स टाइप का रखते हो तो कई बार ये दिक्कत हो जाती है कि आपने तो बॉक्स ऐसा आपने बॉक्स बना दिया कि बड़े बड़े बॉक्स बना दिए। अब आपको आपके पास ये है कि आप एक ही डिब्बे में एक ही चीज़ रख सकते हो, चाहे फिर वो बड़ी हो या छोटी हो। तो बड़े बॉक्स में एक छोटी सी चीज़ रखोगे तो बाकी जगह तो वेस्ट हो जाएगी ना। तो ये वाली चीज़ समझ आई। लेकिन जब आप क्या करते हो कि आपने एक मेमोरी रखी, आपने कोई पार्टीशन नहीं किया, पहला प्रोसेस आया टेन के बी आ गया, दूसरा प्रोसेस आया वन एम बी आ गया, तीसरा प्रोसेस आया टू एम बी, उसको उतना स्पेस दिया। तो उस प्रोसेस के हिसाब से उनको पूरी स्पेस उतना ही मिलता है जितना स्पेस उसको चाहिए। बट कई बार जो होता है, but due to it course of time ये कई बार फ्रेगमेंट हो जाती है। यानी कि सपोज अब सपोज ये प्रोसेस का काम हो गया पी वन, वो चला गया, जाने के बाद एक फ्रेगमेंट बन गया, वन एम बी का फ्रेगमेंट बन गया, टू एम बी का, तो ये कई बार नुकसानदायक भी होता है, कई जगह ये फ़ायदेमंद भी होता है। अब देखिए एक देखो एक एग्जांपल दे रखा है फिक्स पार्टीशनिंग का। हमने क्या करा कि हमारे पास process one, process two, process three, process four है, ये तीन एम बी सारे तीन एम बी के, और हमने पार्टीशन कितने के करे हैं, चार एम बी, चार एम बी के करे हैं। तो पी वन जब यहाँ आ गया तो उसने तो तीन एम बी यूज़ कर ली, बाकी इसमें वन अनयूज़ कितनी रही, वन एम बी, इसमें वन एम बी, इसमें वन एम बी, इसमें, यानी कि इसमें जो है ये जो फालतू की चीज़ें हैं, ये फालतू की वन एम बी क्या हो गई, वेस्ट हो गई। ये क्या हो गई हमारी फालतू की क्या हो गई, वेस्ट हो गई। कहने को हमारे पास चार एम बी है, देखो one M B plus one M B plus one M B plus one M B, ये सारी चीज़ हमारे पास है फिक्स पार्टी, पर ना चाहते हुए भी हम पी फाइव प्रोसेस को एलोकेट नहीं कर सकते। P five process can not be executed even though four M B is available. पता है क्यों? क्योंकि वो कंटीजियस नहीं है, यानी कि कंटिन्यूस ना हो। क्योंकि आपने क्या बोला, एक बॉक्स में आप एक ही प्रोसेस रख सकते हो, दूसरा प्रोसेस नहीं रख सकते। इसी वजह से ये जो इन्फॉर्मेशन है ये इंटरनल फ्रेगमेंटेशन यानी कि इंटरनल छोटे छोटे बॉक्स बन गए हैं जो वेस्ट कर रहे हैं मेमोरी को, क्योंकि आप उनका यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, अब देखो डायनेमिक पार्टीशन में क्या होता है, हम पहले से पार्टीशन नहीं करते, जैसा जो प्रोसेस आया उसको पाँच एम बी का प्रोसेस आया तो उसे पाँच एम बी का दे दिया, टू एम बी का प्रोसेस आया उसे टू एम बी का दे दिया स्पेस। तो इसमें जो है मेमोरी वेस्टेज नहीं होता है, ठीक है। अब आते हैं हमारा दूसरा क्या है, virtual memory. Virtual memory this is a technique, ये एक टेक्निक है जो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा यूज़ की जाती है, ठीक है, which allow the user can load the program, जो अलाउ करती है यूज़र को कि वो क्या करता है, मेमोरी में लोड कर सकता है उस प्रोग्राम को भी जो मेन मेमोरी के साइज़ से बहुत ज़्यादा है। ऐसा समझो इसमें हम क्या कर देते हैं, देखो आपका एक, आपकी एक मेमोरी है, सपोज़ आपने मेन मेमोरी का पार्टीशन कर दिया वन के बी लेट सपोज, और आपका जो प्रोग्राम है P one four M B का है, तो four sorry four K B का है, तो आपने क्या करा, आप वर्चुअल मेमोरी की हेल्प से आपने ये जो प्रोग्राम है पी वन, इसको आपने क्या कर दिया, पेजेस में डिवाइड कर दिया। किसमें डिवाइड कर दिया, पेजेस में। हो सकता है वन के बी के ही किए हो, छोटे छोटे पेजेस में डिवाइड कर दिया। सपोज वन के बी के ही किए हो। अब एक बात बताओ, एक प्रोसेस का सारा काम एकदम तो एग्जीक्यूट नहीं हो सकता, वो स्टार्टिंग से ही स्टार्ट होगा और एंड तक जाएगा। तो पहले उसने वन के बी page one two three four, पहले उसने पेज वन इस मेमोरी में डाला, सी पी यू ने इस पोर्शन को एग्जीक्यूट किया, इसे रिमूव कर दिया। फिर दूसरा पेज डाला, दूसरे पेज का वर्क कर दिया, उसे रिमूव कर दिया। तीसरा पेज डाला, तीसरे पेज को एग्जीक्यूट किया, इसे रिमूव कर दिया। चौथा पेज डाला, चौथे पेज को एग्जीक्यूट किया, फिर उसे रिमूव कर दिया। तो इससे वर्चुअल मेमोरी कंसेप्ट है कि आपके पास एक तरह से अलाउंस होती है। देखो हार्ड डिस्क में एक एक्स्ट्रा स्पेस बना देते हैं जिसकी हेल्प से आप रैम को तो हम प्राइमरी मेमोरी कहते हैं, आप क्या कर सकते हो कि आपका प्रोग्राम बहुत बड़ा है, जो मेमोरी सपोज मेमोरी का साइज़ ही मैं कह रही हूँ चार के बी है, मैं तो कह रही हूँ पूरी मेमोरी का साइज़ भी चार के बी है, है ना, और आपके प्रोग्राम का साइज़ है एट के बी। तो आप छोटे छोटे स्पेस में, यानी कि दो आप, आप दो पेज बना लोगे, आप अपने पूरे प्रोग्राम को एक साथ ना लोड करके छोटे छोटे पोर्शन में, सपोज मेरा है एक प्रोग्राम है पी थ्री, एक प्रोग्राम है जो सोलह के बी का है। अब आपकी जो मेमोरी है यानी कि मेन मेमोरी है या फिर जिसे कहते हैं रैम, वो कितने की है, चार के बी की है। तो ये तो प्रोग्राम नहीं आ सकता। तो आप क्या करोगे, चार चार के बी के चार पेजेस में डिवाइड कर दोगे, page one, page two, page three, page four, इसको बोलते हैं पेज।
तो सबसे पहला पेज वन चला जाएगा। जब पेज वन को सीपीयू एग्जीक्यूट कर देगा उसे आप रिमूव कर देंगे, फिर पेज टू चला जाएगा उसे रिमूव कर देंगे, फिर पेज थ्री चला जाएगा उसे रिमूव कर देंगे, फिर आप कौन सा पेज चल जाएगा, फोर। इस तरह से अगर आपका प्रोग्राम बहुत बड़ा भी है मेन मेमोरी के साइज़ से, उसके बावजूद भी आप उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं वर्चुअल मेमोरी की हेल्प से। In this technique program is executed even if complete program can not be loaded inside the main memory, leading to efficient memory utilization. यानी कि ऐसा समझिए, यही जो मैं बता रही हूँ कि ये एक टेक्निक है जो अलाउ करती है कि आप अपने प्रोग्राम को क्या कर सकते हो, एग्जीक्यूट कर सकते हो। इवन आपका पूरा प्रोग्राम जो है लोडेड नहीं है आपकी मेन मेमोरी में, इसकी वजह से क्या होता है, मेमोरी यूटिलाइजेशन बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही बेस्ट होता है। ठीक है, आइए आगे का टॉपिक, यानी कि देखो आपने अभी क्या पढ़ा, आपने जो मेन टॉपिक पढ़ा कि हम पार्टीशनिंग कर, एक तो आपने अभी क्या पढ़ा कि देखिए मेमोरी मैनेजमेंट करता है। मेमोरी मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी है, क्योंकि सपोज सीपीयू और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जितने भी हैं वो इंटरेक्ट किससे करते हैं, वो इंटरेक्ट आपके मेमोरी से ही करते हैं। तो मेन मेमोरी का मैनेजमेंट होना सही ज़रूरी है। तो वो किस किस तरह से करता है, एक तो पार्टीशनिंग की हेल्प से करता है, एक तो, और दूसरा किसकी हेल्प से करता है, वर्चुअल मेमोरी की हेल्प से। पार्टीशनिंग क्या होती है, एक तो फिक्स और एक वेरिएबल साइज़ की, ठीक है। और वर्चुअल मेमोरी, देखो पार्टीशनिंग में क्या आता है, मेमोरी के पार्टीशन कर देते हैं तो फिक्स साइज़ के अकॉर्डिंग टू प्रोसेसर नीड। और वर्चुअल क्या होती है कि आपको अलाउंस करती है, आपको अलाउ करती है कि आपका पूरा प्रोग्राम अगर मेन मेमोरी में ना हो तब भी आप उसे एग्जीक्यूट करते हैं। इसकी वजह से मेमोरी की यूटिलाइजेशन क्या होती है, एफिशिएंट होती है। और मैं आपसे कहूँगी, मुझे पता है ये थोड़ा सा थियोरेटिकल लग रहा है, बट प्लीज़ इसके जो फंक्शंस हैं उन पे थोड़ा फोकस कीजिएगा, क्योंकि ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये कई बार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आता है। और ऐसा भी कुछ नहीं है, एक तरह से मानिए कुछ भी नहीं है इसके एडवांस। एक तो क्या होता है processor management, input output device management, वो किस तरह से करता है, स्पूलिंग और बफरिंग के थ्रू कर देता है। और तीसरा क्या था, मेमोरी मैनेजमेंट, वो पार्टीशन और वर्चुअल मेमोरी की तरह करता है। कुछ हार्ड नहीं, अगर आप एक बार गो थ्रू करेंगे तो आप इसे ईजिली कर सकते हैं। और मैं कोशिश वो कर रही हूँ वही क्वेश्चंस कराने की जो AKTU में आते हैं, क्योंकि हमें स्कोर करना है, we have to get good marks. तो चलिए आगे का एक, एक और है जो फंक्शन है ऑपरेटिंग सिस्टम का, वो क्या है, फाइल मैनेजमेंट, फाइल का क्या करना, management. The operating system manage the files, folders and directory system on a computer. Operating system जैसे कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को मैनेज करता, डिवाइसेस को मैनेज करता है, प्रोसेसर को मैनेज करता है, आपकी मेमोरी को मैनेज करता है, ऐसे ही किस किस को ये मैनेज करता है, फाइल्स को, फोल्डर्स को, या जो डायरेक्टरी सिस्टम होती है आपके कंप्यूटर में, उन सब तीनों चीज़ों को क्या करता है, manage. Any data on a computer, कोई भी डेटा जो कंप्यूटर में होता है वो स्टोर्ड होता है किस फॉर्म में, फाइल्स की फॉर्म में स्टोर होता है। And the operating system keep information of all of them, यानी कि जो भी हमारा डेटा है, आपका डेटा किस फॉर्म में स्टोर होगा, फाइल्स की फॉर्म में स्टोर होगा। किस फॉर्म में स्टोर होगा, फाइल्स की फॉर्म में। और ऑपरेटिंग सिस्टम इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है कि कौन सी फाइल में कौन सा डेटा स्टोर है, कौन सी फाइल कहाँ स्टोर है, कौन सी सी ड्राइव में स्टोर है, कौन सी सी ड्राइव के डेस्कटॉप के किस फोल्डर में स्टोर है, कौन सी कोई और ड्राइव में स्टोर है, या कौन सी फाइल के आपने कॉपी बनाई। इन सब चीज़ों का इंफॉर्मेशन, इन सब चीज़ों का ट्रैक वो किसकी हेल्प से रखता है, फाइल एलोकेशन टेबल की हेल्प से। यानी कि टेबल है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन होती है कि जे फाइल कहाँ स्टोर है, जे फाइल सी ड्राइव के डेस्कटॉप पे इस फोल्डर पे स्टोर है, J J drive C drive के यहाँ पे स्टोर है, आपने किस या फिर किसी डी ड्राइव ई ड्राइव में कौन सी कहाँ कहाँ स्टोर है, कौन सी की आपने कितनी कॉपी जनरेट कर रखी है, फाइनल कॉपी कौन सी है, या फिर आप कोई फाइल है, सपोज़ एक फ़ाइल है जे, उसमें आपने एडिटिंग करी, उसे एडिटिंग करके चेंज कर दिया, उसकी पाथ चेंज कर दिया, उसे कहीं और स्टोर कर दिया, तो यहाँ पे भी अपडेशन होना होता है। तो यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स को मैनेज करता है, फोल्डर्स को या डायरेक्टरी सिस्टम को मैनेज करता है, और जितनी भी फाइल्स आपके कंप्यूटर में स्टोर्ड होती हैं उन सब की इंफॉर्मेशन वो किसमें रखता है, फाइल एलोकेशन टेबल में रखता है। FAT store general information about file like file name, type, text of binary, size, starting address, access mode, यानी कि ऐसे सपोज कि आप किस किस तरह से उन्हें एक्सेस कर सकते हो, यानी कि फैट में क्या क्या इन्फॉर्मेशन होता है कि फ़ाइल का नाम क्या है, वो टेक्स्ट किस तरह किस तरह की, यानी कि वो टाइप क्या है, बाइनरी में लिखा हुआ है या टेक्स्ट है, स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, मतलब वो कहाँ पे स्टोर है, एक्सेस मोड क्या है, उसमें सिक्वेंशियली, ये जो एक्सेस मोड है अभी आप ऐसे बोलिए किस तरह से आप उन्हें एक्सेस कर रहे हो, ये चीज़ें आप आगे आने वाले जब आप सेकेंड ईयर में आओगे सी एस में तो तब आप पढ़ेंगे। लेकिन एक्सेस मतलब किस तरह से आप अपनी फ़ाइल को एक्सेस कर सकते हो, सिक्वेंशियल में, इंडेक्स फॉर्म में, डायरेक्ट रिलेटिव, ये कुछ तरीके हैं जो आप अभी तो आपके कोर्स में नहीं है, लेकिन आगे आने वाले में आप इसे पढ़ेंगे, ठीक है। जो फाइल मैनेजर होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का, देखो जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम के पास एक अपना फाइल मैनेजर है जो हेल्प करता है क्रिएट करने में, एडिट करने में, कॉपी करने में, copy allocate memory to the file, मतलब किसी भी फाइल को अगर आपको क्रिएट करना है, एडिट करना है, कॉपी करनी है, मेमोरी एलोकेट करनी है, उस सबको मैनेज करने वाले का नाम क्या है, file manager. And file manager जो है फैट को भी, यानी कि एक जो फैट फाइल एलोकेशन टेबल है उसको भी अपडेट करना, अपडेट करने की ज़रूरत क्या पड़ती है, मैंने जैसे आपको बताया कि आपने कोई फ़ाइल बनाई, सपोज़ उस पहले आपने उसे सी ड्राइव में सेव कर रखा था, उसके बाद उसमें आपने चेंजेस कर दिया, मतलब उसमें कोई एडिशन किया, उसका पाथ चेंज करके सपोज़ आपकी जो जे फाइल थी वो सी ड्राइव में किसी फोल्डर था एन नाम का या नेम नाम का फोल्डर था, उसमें सेव कर रखी थी, फिर उसमें आपने एडिटिंग करी, उसका नेम चेंज कर दिया, तो यानी कि वहाँ जे की जगह वो नाम आ जाना चाहिए अगर पाथ सेम है, और और आपने उसमें कुछ और चेंज किया है या किसी और तरह से कोई भी एडिटिंग है तो वो टेबल में भी चेंज होना चाहिए। यानी कि इन सब चीज़ों का ध्यान, किसी फाइल को क्रिएट करना, एडिट करना, एलोकेट करना, इन सब चीज़ों का ध्यान कौन रखता है, file manager. The operating system also take care that files are open with a proper access right to read और एडिट देम। यानी कि ये भी याद रखता है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, इन चीज़ों का ध्यान रखता है कि जिस फाइल को आप ओपन कर रहे हो उस पर एक्सेस राइट क्या है। सपोज़ आपने वर्ड फाइल खोली है तो वर्ड फाइल पे आपके पास एक्सेस हो सकता है कि आप उसमें एडिटिंग कर सकते हैं या कुछ भी, लेकिन जो पीडीएफ फाइल होती है, पीडीएफ फाइल में सिर्फ क्या एक्सेस हो सकता है, उसे आप रीड कर सकते हैं। वर्ड फाइल से आप कॉपी भी कर सकते हैं, वो तो पीडीएफ से भी आप वो कर लेते हैं, लेकिन मेन क्या होता है, वर्ड फाइल पे एक्सेस होता है रीड राइट दोनों का, जबकि पीडीएफ में एक्सेस क्या होता है, सिर्फ रीड का। तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखता है। यानी कि इन अ नटशेल आप क्या कह सकते हैं कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो ये याद रख, ये ध्यान रखता है कि आपकी फाइल्स, फोल्डर, डायरेक्टरी सिस्टम का वो ये ध्यान रखता है कि आपकी फ़ाइल कहाँ स्टोर है, किस जगह पे स्टोर है, उन सब का ट्रैक रखने के लिए उसने एक टेबल का यूज़ करता है, वो फाइल एलोकेशन टेबल। उसके पास एक फ़ाइल मैनेजर है जो ये ध्यान रखता है कि आप कैसे एडिट, क्रिएट, कॉपी कैसे करेंगे मेमोरी को, और फैट को भी अपडेट करता है। और वो इवन ये भी ध्यान रखता है कि जो आपकी फ़ाइल है उसके पास जो एक्सेस राइट है, यानी कि आप उसे रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग वो हो। ठीक है, ये कुछ फंक्शंस थे, यानी कि मेन फंक्शन इसके चार ही थे।
ऑपरेटिंग सिस्टम का पहला फंक्शन था प्रोसेसर को मैनेज करना, दूसरा फंक्शन था इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को मैनेज करना, तीसरा था मेमोरी को मैनेज करना और चौथा है फाइल मैनेजमेंट करना। अगर आप इसको ईजिली गो थ्रू करेंगे इन वीडियोस को, अगर आप जस्ट नॉर्मली गो थ्रू भी कर लेंगे तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी। बस आप कोशिश कीजिएगा कि एक एक टॉपिक को ध्यान से समझें, बिकॉज मैं आपको वही टॉपिक कराऊंगी जिसमें कि आपका मतलब आई थिंक आपको बेनिफिट हो, आपको फ़ायदा हो। और कोशिश कीजिएगा कि एक एक टॉपिक ही इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को आप समझें। Thank you, hope you like this video and please इस टॉपिक्स को ध्यान से पढ़िएगा।